35 लाख हेक्टेयर जमीन जिस परियोजना से सिंचित होनी है, मतलब 50 लाख किसान परिवारों को सीधा लाभ पहुंचाने के लिए जो योजना है, मुझे बताओ एक भी दिन जितने भारतीय जनता पार्टी के राजस्थान के सांसद हैं, एक भी दिन संसद में खड़े होकर उन्होंने कहीं सवाल किया हो, पूछा हो अपनी डबल इंजन की सरकार जो बनाना चाहते हैं, अपनी सरकार से जो सिंगल इंजन की है, उन्हीं से पूछते कि यहां की सरकार तत्पर है, यहां की सरकार रोज कह रही है, एक तरह से अपने केंद्र की सरकार से उनके आगे झुककर हमारे मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हम मदद चाहते हैं, राजस्थान की जनता के लिए चाहते हैं, और कोई सहयोग केंद्र सरकार नहीं देना चाहती। इसे राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया जाता तो कितना बड़ा लाभ मिलना था। और आप देखिए कैसे धन को लुटाया जा रहा है। 8,000 करोड़ से ज्यादा 2 हवाई जहाज प्रधानमंत्री के लिए खरीदने में खर्च हो गए। हजारों करोड़ रुपए नए संसद भवन की, जिसको देश की कोई आवश्यकता नहीं थी। जैसे किसी किसान से बिना पूछे वे आपके व्यापार पर दंड लगाते हैं और आपके लिए कानून लाते हैं, उसी तरह से बिना किसी सांसद से पूछे सांसदों के लिए नया संसद भवन का निर्माण किया, हजारों करोड़ रुपए लगा दिए। कुल 20-21 किलोमीटर की द्वारका एक्सप्रेसवे है, सीएजी ने रिपोर्ट किया है कि 6000 करोड़ रुपए से ज्यादा, 20 किलोमीटर की सड़क क्या 6000 करोड़ की लागत से बनती है क्या? कल्पना कीजिए 6000 करोड़ रुपए कितना पैसा है। हाँ, हम तो चांद तक पहुंच गए 1/10वां हिस्सा में, लेकिन वही पैसा अगर लगाया जाता कि ईस्टर्न राजस्थान कनाल परियोजना इतनी महत्वपूर्ण योजना है, तो उसका लाभ यहां धौलपुर के लोगों को, भरतपुर के, ब्रज के लोगों को जरूर मिलता। लेकिन खुशी है, हमारी तो संख्या बहुत कम है लोकदल की, लेकिन होता है ना तो लोहार की प्रभावी मार <laughs> तो लोहार वाली की है लोकदल वालों ने। हमारे एक विधायक हैं और उनके सहयोग से सरकार अच्छा काम कर रही है। मैं कहना चाहता हूं, यहां मैं देखता हूं कि कौन सी ऐसी घोषणा है जिसका लाभ धौलपुर पे, अलवर को, भरतपुर को दिया जाएगा। अभी अगस्त के महीने में 177 करोड़ की परियोजना का उद्घाटन मुख्यमंत्री जी ने किया है। किस लिए? कि माइक्रो इरिगेशन, और जो मैं देख रहा था जो प्रेस विज्ञप्ति थी, लगभग 28,000 हेक्टेयर भूमि पे उस सिंचाई का फायदा मिले किसानों को। इसी महीने में 177 करोड़ रिलीज हुए हैं। इससे पहले जून में 650 करोड़ रुपए जो काला तीर लिफ्ट कनाल परियोजना है, जिससे यहां 2 बांधों को वहां से चंबल से पानी लेकर वहां भरने की उनकी परियोजना है, 650 करोड़ रुपए जून में दिए हैं। और बाकी हर घर को लाभ पहुंचाने के लिए, ठीक कह रहा हूं ना मैं मंत्री जी, हाँ, मेडिकल कॉलेज दिए हैं।